कौन है मतिहानी बेगुसराय के राजकुमार सिंग जिसे नितिश कुमार ने बर्खास्त किया है आईए आपको पूरे ड्यूटेल में बताते हैं दरसल ये वो राजकुमार सिंग नहीं है जिसके बारे में आप सोच रहे हैं मतिहानी वाले विधायक की बात हम नहीं कर रहे है दरसल बात हो रही है जिनका बेगु सराइ में ही ससुराल है और वहीं क्लिनिक चला रहे हैं हम उस राज कुमार सिंग की बात कर रहे हैं दरसल बिहार सरकार ने चेकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर राज कुमार सिंग को परखास्त कर दिया है पठना जिले के नौबतपुर निवासी डॉक्टर राज कुमार सिंग बेगु सराइ के मतिहानी रेफरल अस्पताल में चेकित्सा पदाधिकारी के रूप में कारियरत थे बताया जा रहा है कि 29 अपरेल 2000 में चेकित्सा पदाधिकारी राज कुमार सिंग का प्राथमिक स्वास्त केंद्र बरारी कटिहार ट्रांसपर किया गया था लेकिन इस्तावादले के बाद डाक्टर राज कुमार ना तो कटिहार में कभी जॉइन किये नहीं मतिहानी रेफरल अस्पताल से कभी वो विर्मित हुए दरसल जानकारी के अनुसार चेकित्सा पदाधिकारी डाक्टर राज कुमार सिंग लगभग 21 वर्सों से ड्यूटी से गायब थे बताया जा रहा है कि स्वास्थ्य विभाग ने 29 एप्रेल 2000 को मतिहानी रेफरल अस्पताल से प्राथमिक स्वास्थिक केंद्र बरारी कटिहार ट्रांसपर कर दिया था राज कुमार सिंग का लेकिन तवादले के बाद डाक्टर राज कुमार ना तो कटिहार में कभी जोईन किये ना ही मतिहानी रेफरल अस्पताल से बिर्मित हुए इस बीच कई बार स्वास्थि विभाग ने पत्रों के माध्यम से उनसे संपर्क करने की कोशिश की बताया जा रहा है कि पत्राचा ने उन्हें बर्खास्च कर दिया है जानकारी के नुसार राजकुमार पत्न जिले के नौबतपूर के रहने वाले इनकी शादी बेगु सराय जिले के एग धूगाओंई में हुई है शादी के बाद राजकुमार सिंग्च बेगु सराय सहर के महिला कॉलेज के निकट अप को बता दें कि मंगलवार को मुख्यमंत्री नितीश कुमार की अध्याफचता में हुई केविनेट की वैठक में डक्टर राजकुमार सिंग को बर्खास्त कर दिया गया लगातार अनुपस्थित रहने के कारण उनके उन पर आरोप लगा और सेवा से उन्हें बर्खास्त कर दिया गया इस बाबत नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है इससे आप समझ सकते हैं कि जिस राजकुमार सिंग के बारे में आप सुनना चार रहते वह मतिहानी के विधायक है उन पर कोई कारवाई नहीं हुई है उन्हें तो नितीश कुमार ने अपने पाले में बुल खास किया गया है तो अब वो सुर्कियों में आ गये हैं